दोस्तो जब हमारा जन्म होता है तो हमारा शरीर पिचोत्तर प्रतिशत पानी से बना होता है लेकिन बढ़ती उम्र के साथ साथ यह पानी कम होता जाता है वैस क्यानि के एडल्ट होने के बाद एक सामन्य पूरुष के शरीर में पानी की मातरा साथ प्रतिशत होती है वही महिलाव का शरीर 55 प्रतिशत पानी से बना होता है। आखिर यहाँ पानी हमारे शरीर में होता कहा है। कुछ पानी हमारी किड़नी और लिवर में मुझूत होता है। हमारे पेट, ब्लैडर यानि की मुत्राशय और रीड की हड़ीयों में स्पाइनल फ्लूइट की तरह जमा होता है हमारे दिल और दिमार लगभग 25 प्रतिशत तक पानी से बने होते हैं वही हमारे फेफडों में लगभग 83 प्रतिशत पानी मौजुद होता है लेकिन पूरे शरीर में सबसे जाधा पानी हमारी सेल्स यानि की कोशिकाव में मौजु के लिए पानी की जरूरत पढ़ती ही है और इसी वज़े से एक व्यक्ति चाहे खाना खाये बिना लंबे समय तक रह ले लेकिन पानी पीए बिना एक दिन भी नहीं रह सकता पानी हमारे शरीर के लिए इतना अधिक जरूरी होने की वज़े से हमें इस से जुड़े नियमों का पालन करना बहुत आवशक हो जाता है क्योंकि पानी पीने का तरीका पानी पीने का समय और पानी पीने की मात्रा का हमारे शरीर पर अच्छा और बुरा दोनों तरह से असर पड़ता है हमें रोजाना कितना पानी पीना चाहिए किस समय पर और कैसा पानी पीना चाहिए इ त्वचा पर दाग दब्बे और पिंपल्स होना, बालों का जढ़ना, लगातार पेट और आतों से जुड़ी समस्याय बने रहना, भोजन का ठीक तरह से न पचना, शरीर में कमजोरी और आलस रहना, रात में अच्छी नीन न आना, किडनी से जुड़ी बिमारियां, त्वच कई लोग इन समस्यायों से केवल इसलिए परिशान है, क्योंकि वह जाने अन जाने पानी पीने से जुड़ी हुई ज़रूरी बातों पर ध्यान नहीं दे रहे होते हैं, और शरीर में हो रही किसी भी तरह की बिमारी के ठीक नहीं होने की वजह उन्हें कभी भी नहीं पता जल पाती, जो व्यक्ति अपनी लाइफ में किवल पानी को सही तरीके से पीने की आदट डाल लेता है, वह हर मौसम में स्वस्थ और निरोगी बना रहता है, लंबी उम्र तक आखे, हड़िया, बाल और त्वचा जबान बनी रहती है, पेट हमेशा साफ रहता है और स्किन ह अमेशा गलो करती रहती है, और इतना ही नहीं, कई तरह की बिमारियों को केवल पानी पीने का तरीका बदल देने से पूरी तरह ठीक किया जा सकता है, और सिर्फ और सिर्फ पानी की मदद से ही बिना डाइट और एक्सरसाइस के एक महिने में 5 किलो से जादा वजन घटाया पानी पीने से जुड़े हुए नियम वैसे तो बहुत आसान है, लिकिन इनके फायदे अद्भूत है, आईए जानते हैं हमें पानी कैसे और कितनी मातरा में पीना चाहिए, कब कब और किस तरह पीना चाहिए, और अलग-अलग समस्याव से किवल पानी के इस्तमाल से कैसे चुटकारा पाया जा सकता है, दिन भर में पानी पीने की मातरा हर व्यक्ति के शरीर के आकार, वजन, फिजिकल एक्टिविटी और मौसम पर निर्भर करती है, रोजाना हमारे शरीर से बेशाब, मल और पसीने के जरिए पानी लगातार कम होता रहता है, और साथ ही बोलने और सास लेने की प्रक्रिया में भी शरीर का पानी भाब बनकर बाहर निकलता रहता है, इस तरह से हम रोजाना 2-3 लिटर पानी हमारे शरीर से बाहर निकाल देते हैं, इसलिए सामन्य तह एक पुरुष को दिन भर में धाई से लेकर 3.5 लिटर तक पानी पीने की सलह दी जा और खास कर गर्मियों में बताई गई मात्रा से थोड़ा जादा पानी पीना चाहिए, जादा पानी पीना वैसे तो हमारी सेहत के लिए अच्छा होता है, लेकिन शरीर में पानी की ज़रुष से जादा अधिकता हमारी किड्नियों के लिए हानी का रग भी हो सकती है, आप दिन भर में सही मात्रा में पानी पी रहे है या नहीं, इसे पेशाब यानि की यूरीन के कलर से पहचाना जा सकता है, अगर आपके पेशाब का रंग पीला है, तो यह निशानी है कि आपका शरीर दिहाइडरेटेड है और आपको पानी पीने की आवशक्ता है, वही अगर दर्शाता है कि आपकी बॉडी पूरी तरह हाइडरेटेड है हमें पानी कब-कब पीना चाहिए इससे ज़्यादा ध्यान देने वाली बात यह है कि हमें पानी कब नहीं पीना चाहिए क्योंकि गलत समय पर पानी पीने से हमारी शरीर पर सबसे ज़्यादा बुरा प्रभाव पड़ता है अच्छी सेहत और पानी से मिलने वाले सभी तरह के पोशक तत्वों का पूरी तरह लाब उठाने के लिए अपने दिन की शुरुआ चाहिए कौफी की जगाप पानी से करें चाहे प्यास लगी हो या ना लगी हो रोजाना सुबह उठकर एक से दो ग्लास यानी की लगबग 500 एमिल पानी जरूर पीए खाली पेट पानी पीने से हमारे पेट और आतों की अच्छी तरह से सफाई होती है और साथ ही राद भर में जमा हुई मूह किलार भी पेट के अंदर पहुच पाती है आयर वेद में सुबह सुबह बनने वाली मूह किलार को सोने से भ अच्छा प्रभाव डालते हैं एक ग्लास में लगभग 200 एमिल पानी आता है और इस तरह दिन भर में धाई से लेकर 3 लिटर पानी पीने के लिए सुबह खाली पेट दो ग्लास याने की 500 एमिल एक ग्लास नाश्ते के आदे गंटे बाद एके ग्लास दिन के खाना खाने के 40 मिनिट पहले और 40 मिनिट बाद दो ग्लास पानी शाम के समय एक गंटे के अंतराल में और एक ग्लास रात के खाने के 40 मिनिट पहले और 40 मिनिट बाद पीए इसके अलावा अगर आप रोजाना जिम या वर्काउट करते हैं या आपकी जौब में बाहर गुमना चलना फिनना या शारिरी काम करना शामिल है तो काम करने के दोरान बीज बीच में आदा आदा ग्लास करके लगभग दो ग्लास पानी ज़रूर पी एं। जूसेस याने की पाचकरस बनना शुरू हो जाते हैं पाचकरस अपनी गर्मी से पेट में मुझूद भोजन को पचाते हैं ठीक उसी तरह जिस तरह से हम कच्चे खाने को गरम करके पकाते हैं खाने की तुरंद बात पानी पीलेने से खाना ठीक तरह से पचने के जगा सड़ने लगता है और ग्यास बनने लगती है अगर आपका दिन भर बैठने का काम है तो खाना खाने के तुरन बाद पानी पीने की वज़े से बनी गैस हमारे शरीर के दूसरे अंगो में भी जाकर जमा हो सकती है जिसकी वज़े से समय के साथ साथ पेट, सर और जोडों में दर्द रहने की समस्या होने लगती है पेट का खाना नहीं पचने की वज़े से जो सबसे बड़ी समस्या होती है वह है एसिडिटी और जो लोग लगातार खाना खाते ही पानी पी लेते हैं उन्हें लंबे समय तक पेट में जलन और एसिडिटी की समस्या का सामना करना पड़ता है अगर लगातार पेट का खाना ठीक तरह से नहीं पचे तो इसके चलते शरीर में कोलेस्टरॉल भी बढ़ने लगता है और साथ ही यहाँ शरीर में यूरीकैसिट की मातरा को भी बढ़ाता है इसलिए कभी भी खाना खाने की तुरन बाद या पहले पानी न पिये हमेशा खाना खाने के 40 मिनिट से एक घंटे बाद ही पानी पिये अगर आप बहुत ज़ादा सुखा भोजन करते हैं तो खाना खाने की तुरन बाद 2-3 घुट पानी पिया जा सकता है लेकिन फिर भी अग खाली पेट पानी पीए तो हमेशा इसे पेशाप करने के पहले ही पी ले और ठीक इसी तरह दिन में हर समय पानी पेशाप करने के तुरंद बात कभी ना पीए क्योंकि जब हम पेशाब करते हैं तो हमारे शरीर के अंद्रूणी अंग तेजी से सिकूडते हैं और ऐसी स्थिति में तुरंद पानी पी लेने से अंद्रूणी अंग और नसे कमजोर होती है जिसकी वज़े से धीरे धीरे पेशाब न रोक पाने और पानी ठीक से न पचने की समस्या पेदा हो जाती है और पानी पीते ही बार-बार पेशाब आने लगती है चाई या कॉफी जिसी गरम चीजों के तुरन बार थंडा पानी न पीए क्योंकि ऐसा करने से हमारे गले और टॉंसिल्स को नुकसान पहुचता है ठीक इसी तरह थंडी ताशिर वाले फल, खटे फल या जिनमें पहले से ही अधीक मातरा में रस पाया जाता है उन्हें खाने के तुरन बात पानी पीना अवाइट करें क्योंकि पानी पीलेने से वह हमारे पेट में पूरी तरह पच नहीं पाते जिसकी वज़े से सर्दी खासी और पेट खराब होनी की संभावना काफी ज़्यादा बढ़ जाती है पानी हमेशा धीरे-धीरे पीना चाहिए ठीक उसी तरह जिस तरह चाई या कॉफी पी जाती है पानी पीते समय उसे पहले थोड़ी दिर के लिए अपने मूँ में रखें और फिर निगलें यहाँ पानी पीने का सबसे बहतर तरीका है और जो लोग इस तरीके की आदट डाल लेते हैं उनके शरीर में कभी भी किसी भी तरह की भीमारी नहीं आती क्योंकि थोड़ा थोड़ा पानी पीने से पानी के साथ मूँ की लार भी पेट के अंदर जाती है और यह तरीका सबसे जादा सुबह के समय फाइदेमन होता है कभी भी जल्दी जल्दी पानी ना पीएं और एक ही बार में बहुत सारा पानी ना पीएं क्योंकि हमारे शरीर की एक बार में किवल एक गलास याने की 200 से 200 मेल पानी पचाने की शमता होती है अगर आप जाधा पानी पीने के चक्कर में एक ही बार में जल्दी जल्दी एक ग्लास से जाधा पानी पी लेंगे तो ऐसा पिया गया पानी हमारी शरीर को पूरी तरह नहीं लगता और पेशाप के जरीए बहुत जल्दी भार निकल जाता है। इसलिए हर 40 मिनिट या एक गंटे के अंतराल में एक ग्लास पानी सिप सिप करके पीएं और गिलास या बोतल में मुझ लगा कर पीएं। कभी भी गर्दन उपर करके जल्दी जल्दी एक साथ बहुत सारा पानी न गटके और साथ ही हमेशा पानी बैट कर ही पीएं। खड़े खड़े या चलते हुए पानी न पीएं। क्योंकि ऐसा करने से पानी शरीर में तेजी से प्रवेश करता है और उपर से पीने की वज़े से यह अपने साथ बहुत सारी गैस को भी शरीर में ले जाता है जिससे की शरीर के अंद्रूणी अंगों में दबाव और खि शरीर का पीएच लेवल कंट्रोल रखता है और पेट की एसिट को शांद करता है और इतना ही नहीं पानी के साथ-साथ मुह की लार भी शरीर के अंदर जाने से हमारा पाचन अच्छा रहता है और पेट में चर्वी जमान नहीं होती वहीं दूसरी तरफ अगर आप जल्दी गर्मी पड़ रही हो कभी भी फ्रिच का बहुत ज्यादा थंडा पानी या बर्फ का पानी न पीए हमेशा सामाने तापमान का या हलका थंडा पानी ही पीए कई लोगों को लगता है कि फ्रिच का बहुत ज्यादा चिल वाटर या बर्फिला पानी हमारे शरीर में थंड़ होते हैं जो लोग हमेशा थंडा पानी पीनա पसंद करते हैं उनके शरीर में पानी के साथ सात्स खाना भी ठीक तरह से नहीं पच्टा और साथ ही सरमे दर्द अपचन और कबज–दी जैसी समस्या जाद थंडा पानी पीने के वज़े से हो सकती है इसलिए हमेशा थंडा लोगों को अक्सर कब्स या जोडों में दर्द रहता है उन्हें हमेशा हलका गरम पानी ही पीना चाहिए गरम पानी पीना सर्दी जुखाम और साइनस की समस्या में बहुत लापकारी होता है लेकिन जिल लोगों को एशिडिटी या हाई ब्लड प्रेशर की समस्या है वह लोगों में बानी का से बानी है भीना झाल